ये किन्नू का पौधा है और इस पे कैसे फूल आए हुए हैं ये हम देख रहे हैं। तो पूरे पौधे में दूर से देखने पे लग रहा है कि अच्छा भरा हुआ है फूलों से, एकदम लदा हुआ है। थोड़ा सा मोटा सा व्यू आपको दूर से दिखा देता हूँ पौधे का। अब हम इसके पास में जाते हैं तो ये देखिए पूरा लदा पड़ा है फूलों से। फूल बहुत ज़्यादा है, इतने फूल तो ये श्योर है। ये पूरा जो वाइट वाइट दिखाई दे रहे हैं सारे फूल है। सूरज की किरणें इस पर सीधी पड़ रही है और इतने फूल तो खैर इस पौधे पे बिल्कुल नहीं रहने हैं, इसमें कोई दो राय नहीं, लेकिन फूल अच्छे आए हैं इस पौधे की मैं दिखा रहा हूँ। आज 9 मार्च का टाइम है, 9 मार्च 2023। यहाँ देख सकते हैं बहुत फूल है, यानी हर शाखा पे फूल है बहुत सारे। ये देखिए किन्नू का जो फूल है वो मौसमी की बजाय थोड़ा सा छोटा होता है। अब ये खिला हुआ फूल भी है यहाँ पे और ये बिना खिला हुआ फूल भी है, दोनों कंपैरिजन कर सकते हो। ये देखिए सूरज की किरणें देखिए पौधे के अंदर से कैसे गिर रही है, कितना मस्त सीन है ये। वाह वाह वाह। ये देखिए ढेर सारे फूल है, पत्ती का तो यहाँ नाम ही नहीं है, फूल ही फूल है। तो अब देखना है कि ये फूल कितने फूल ऐसे हैं जो गिरेंगे और कितने फूल हैं जो फल के रूप में कन्वर्ट होंगे। मैं एक गुच्छा यहाँ भी दिखाना चाहूँगा। ये देखिए पूरे फूल ही फूल, कम से कम 50 फूल आपको दिखाई दे रहे हैं एक ही जगह पे। तो इतने सारे फूल फल में बदलना असंभव है, लेकिन इनमें से कुछ फूल ही टिक जाएं तो बहुत अच्छा इस पौधे के लिए। पौधा कटिंग के बाद अंदर से बिल्कुल खुला खुला दिखाई देता है, अंदर से बीच में से मैं दिखा रहा हूँ आपको। और पौधे के नीचे बोर्ड और मिश्रण जो है वो लगाया हुआ है, वाइट कलर में आपको दिखाई दे रहा है। और पौधे के नीचे कुछ पुआल भी बिछाई हुई है, वाष्पोत्सर्जन कम होता कि गर्मी का टाइम आगे आ रहा है और पानी की डिमांड जो है कम करे। तो ये देखिए अंदर का व्यू था पौधे का और ये पौधे के बाहर का व्यू है और ये बाहर से बगीचा दिखाई दे रहा है। पूरे बगीचे में पौधे की स्थिति है। Thank you.